गुड मॉर्निंग, आपका welcome आपके अपने यूट्यूब चैनल में। हम जो है ResJudicata के आठों एक्सप्लेनेशन एक एक करके देखने वाले हैं, जिसमें से हमने चार एक्सप्लेनेशन पहले ही देख ली है और अगर अभी तक आप लोगों ने नहीं देखी है तो आप जाके प्लेलिस्ट पर चेक कर लें। आज हम वही ResJudicata की एक्सप्लेनेशन नंबर फाइव देखने वाले हैं जो सेक्शन इलेवन की है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम हिंदी वाला देखेंगे, उसके बाद हम इंग्लिश वाला देखेंगे, उसके बाद हम समझ लेंगे। और ये इतनी आसान है, इतनी आसान है कि आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाएगी। तो चलिए पहले हिंदी देखते हैं। वाद पत्र में दावा किया गया कोई भी अनुतोष जो डिक्री द्वारा अभिव्यक्त रूप से नहीं दिया गया है, इस धारा के प्रयोजन के लिए मन, नामंजूर कर दिया गया समझा जाएगा। अब एक बार इंग्लिश देखते हैं। Any relief claimed in the plaint which is not expressly granted by the decree shall for the purpose of this section be deemed to have been refused. अब आपको मुझे लगता है थोड़ा बहुत तो समझ में आ ही गया होगा, लेकिन फिर भी मैं आपको बताती हूँ। और आज वाला वीडियो बहुत छोटा सा होगा, उसमें बहुत जल्दी आपको समझ में आ जाएगा। तो इसमें बोला जा रहा है कि जब भी कोई वाद पत्र दाखिल किया जाता है और वाद पत्र में कुछ अनुतोष के लिए मांग की जाती है और डिक्री होने के दौरान वो अनुतोष आपको न्यायालय की तरफ से नहीं दिया जाता है, तो आपको ये समझ लेना चाहिए कि न्यायालय ने उसको नामंजूर कर दिया है, वो देना ही नहीं चाहता है और आप देने के, आपका जो मामला है वो देने के योग्य नहीं है, उसके उसके योग्य। तो यहाँ पर मैं ये फिर से बता दूं आपको कि आपको अगर सेक्शन 11 अगर आपको अच्छे से समझ में आ गया है तो ही आपको ये समझ में आएगा, नहीं तो दिक्कत होगी। तो एक बार इसको मैं आपको ResJudicata फिर से बताती हूँ कि डिसाइडेड सूट को फिर से आपको उठाने नहीं दिया जाएगा। तो अगर दो पार्टी जो केस लड़ रही थी उनका अगर सूट डिसाइड हो गया है और वो वापस में वापस से न्यायालय में जाना चाहती हैं इस बात को लेकर के कि जो पहले मेरा हमारा जो केस था, जो सूट था, जो हमारा सिविल सूट चल रहा था, उसमें हमने जिस अनुतोष की मांग की थी न्यायालय से, वो अनुतोष हमें नहीं दिया गया है और हम चाहते हैं कि दूसरा वाद हम लाएं और उस वाद के सहारे हम अनुतोष को फिर से प्राप्त करें। तो यहाँ पर आपको बार किया जाएगा, रोका जाएगा इस सहारे से कि जब आपने पहले वाले सूट में यानी वाद पत्र में अपना दावा किया होगा कि आपको कुछ अनुतोष चाहिए और फिर डिक्री हुई होगी और डिक्री में आपको वो जो अनुतोष है, जो रिलीफ है, वो कोर्ट की तरफ से नहीं दिया गया होगा, तो आपको ये समझ जाना चाहिए कि कोर्ट ने उसे रिफ्यूज़ कर दिया है, नामंजूर कर दिया है, और आप इस आधार पर दूसरा वाद नहीं ला सकते कि पहले वाले वाद में हमें प्रॉपर रिलीफ यानी जो अनुतोष हमें चाहिए था वो हमें नहीं दिया गया है। तो यहीं पर ये भी एक तरीके से आपको सूट लाने से, दूसरा सूट लाने से रोका जाएगा, वही है यहाँ पर। इस वाले एक्सप्लेनेशन में सिर्फ इतना ही बताया गया है। इस वाले प्रांग न्याय के स्पष्टीकरण पाँच में बस इतनी ही बात है। अगर आपको समझ में नहीं आया होगा तो आप कमेंट में मुझे बता दीजिएगा, मैं कोशिश करूँगी दोबारा से उसे समझाने की। मिलेंगे जल्दी ही दूसरे वीडियो के साथ में, अगली एक्सप्लेनेशन के साथ में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए और दूसरों को भी रहने दीजिए। Bye bye.